हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ ताज़े भुट्टे से बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। अभी बारिश के मौसम है तो भुट्टे बहुत ही ज़्यादा मार्केट में मिल रहे हैं, तो आप इसलिए ये रेसिपी बना सकते हैं। ये टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है और इसे बनाना काफ़ी आसान है। आप इसे अपने मनपसंद चटनी, अचार या फिर सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए आज की हमारी ये रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो यहाँ पर हमने एक केजी ताजे भुट्टे लिए हैं। भुट्टे के छिलके हमने पहले ही छीलकर अलग कर दिए हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें जो है भुट्टे के दाने अलग करने होंगे। तो अगर आपके जो भुट्टे हैं बहुत ही सॉफ्ट है, एकदम दबाने से जो है इसमें से दूध निकल रही हो, तो आप ग्रेटर से ग्रेट कर सकते हैं, क्योंकि वो इस तरीके से जो है ईजिली दाने नहीं निकलेंगे। एकदम ज़्यादा सॉफ्ट वाले अगर रहेंगे तो, हल्के से सख्त रहते तो ईजिली इसके दाने इस तरीके से अलग करने में जो है ईजिली अलग हो जाते हैं। ये देखिए इस तरीके से सारे दाने जो है इसके हम अलग कर लेंगे। और आपको जो है भुट्टे दबाने पे सॉफ्ट लगने चाहिए, एकदम कड़े दाने वाले भी सूखे एकदम जो है भुट्टे आपको नहीं लेने हैं, इस बात का ध्यान रखें। तो यहाँ पर हमने इस तरीके से जो है सारे भुट्टे के दाने को अलग कर लेना है। तो यहाँ पर हमने सारे भुट्टे को छील लिए हैं, देख सकते हैं ये करीब तीन कप के जितना हमारे जो है भुट्टे के दाने निकले हैं। अब इन भुट्टे के दानों को हम अच्छे से तीन चार पानी से धोएंगे, इसमें पानी डालकर। ये देखिए इस तरीके से आपको अच्छे से धो लेनी है, क्योंकि इसमें सफ़ेद सफ़ेद जो है छिलके होते हैं इसके और कुछ रेसे भी होते हैं, तो उनको जो है आपको अच्छे से धोकर साफ़ कर लेना है। उसके बाद ही जो है आपको इसका इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पर हमने अच्छे से दानों को धो लिया है, देख सकते हैं। अब हम इन भुट्टे के दानों को मिक्सी के जार में डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके। तो एक बार में जितना आ जाएगी उतने ही हम इसमें दाने को ऐड करेंगे और इसमें हम पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, ऐसे ही ग्राइंड करेंगे। अगर ज़रूरत हो आपको तो ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम ऐसे ही इसे ग्राइंड करेंगे। ये देखिए बिना पानी ऐड किए कुछ इस तरीके से जो हमें ग्राइंड कर लेना है। इसका टेक्सचर हल्का दरदरा ही है, एकदम बारीक फाइन सा पेस्ट आपको नहीं करना है। तो यहाँ पर इस पेस्ट को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए अब बाकी के बचे हुए भुट्टे को वापस से हम जो है जार में डाल देंगे और इसी के साथ दो हरी मिर्च ऐड करेंगे। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। थोड़ी सी अदरक और चार पाँच हम लहसुन की कलियां डालकर इसका बारीक सा जो है पेस्ट बना लेंगे। तो इस पेस्ट को हम बाउल में निकाल लेते हैं। इसमें दो तीन चम्मच आप पानी ऐड करके जो है जार को धो के इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद इसे मिक्स कर लीजिए। इससे ज़्यादा जो है इसमें पानी ऐड नहीं करना है, बैटर को पतला बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो जब हम इसे पकाएंगे तो ये जो है अंदर से कच्ची रह जाएगी और पकने में भी ज़्यादा समय लगेगी। इसी के साथ यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे, आधी चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे और बिल्कुल थोड़ा सा हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच जीरा का पाउडर डालेंगे। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो आप यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर सकते हैं। हमने हरी मिर्च डाली है तो मैं यहाँ पर नहीं डाल रही हूँ।
और इसी के साथ एक चम्मच गेहूँ का आटा डाल रही हूँ मैं बाइंडिंग के लिए। आप इसकी जगह पर एक चम्मच बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसी के साथ एक चम्मच कटी हुई करी के पत्ते डाल रही हूँ मैं। आप इसकी जगह पर हरे धनिए के पत्ते डाल सकते हैं। मेरे पास हरे धनिए के पत्ते इस वक्त नहीं है तो मैं इसमें करी पत्ता डाल रही हूँ। इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, एक बार आप डालकर ज़रूर देखिएगा। बस इन सभी को डालकर आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा मिक्सचर जो है अब बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसकी थिकनेस आप देख सकते हैं, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला आपको रखना है, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। तो चलते हैं अब अपने नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पर गैस ऑन कर हमने ये लोहे के तवे को रखा है। आप इसकी जगह पर नॉन स्टिक तवा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पर हम एक चम्मच तेल डालकर इस तरीके से चारों ओर स्प्रेड कर देंगे, ये देखिए। और गैस का फ्लेम यहाँ पर आपको बिल्कुल स्लो रखना है और इस पर एक करछी हम मिक्सचर डालेंगे जो हमने भुट्टे का तैयार किया था पीस करके। और अब हम करछी की सहायता से ही बिल्कुल हल्के हाथों से इसे स्प्रेड करेंगे। आप चाहे तो हाथों में पानी लगाकर भी इसे पतला जो है स्प्रेड कर सकते हैं या फिर इस तरीके से स्पैचुला की हेल्प से भी हम इसे फैला सकते हैं। गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो रखेंगे और इसको हम ऊपर से कवर करके दो मिनट के लिए पकने देंगे। दो मिनट बाद ढक्कन हटाकर हम इसको इस तरीके से जो है पलट लेंगे और इसको हम दूसरी ओर से भी पकने देंगे, ये देखिए। और फिर से एक चम्मच तेल हमें साइड में किनारों पे डाल देनी है ताकि ये नीचे साइड से भी अच्छे से पक जाए। और वापस से हम इसे जो है कवर कर देते हैं और अगेन हम इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे। दो मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे। ये देखिए हमारे जो है मक्के की आप रोटी बोल सकते हैं या फिर चीला बोल सकते हैं, पर ये खाने में बिल्कुल रोटी जैसे लगती है। जिस तरीके से आप मक्के के आटे की रोटी बनाते हैं वैसा ही टेस्ट आएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी और साथ में काफ़ी हेल्दी है। यहाँ पर आप इसे जो है तेल की जगह पर घी में भी बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसी प्रकार से सारे जो है बचे हुए बैटर से पहले मैं बना लूँगी। तो यहाँ पर अगेन हमने जो है बैटर को डालकर इस तरीके से स्प्रेड कर देना है और इसे हम ढक ढक कर दो दो मिनट के लिए दोनों ओर से जो है पका लेंगे। इससे ये अच्छे से पक जाती है और जल्दी भी पक जाती है। ये देखिए इस तरीके से हम इसे पलट लेते हैं। बनाना बिल्कुल आसान है और ये तवे में बिल्कुल भी नहीं चिपकती है और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। तो सेम इसी प्रोसेस से हमें जो है सारे चीले बना लेने हैं। यहाँ पर हमने कुछ चीला जो है बनाकर तैयार कर लिए हैं और बाकी का जो बचा हुआ बैटर इससे मैं बाद में बनाऊंगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, आज की हमारी ये सुपर टेस्टी हेल्दी ताज़े मक्के की रोटी जो है बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही हेल्दी है, इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसे अपने मनपसंद चटनी, अचार या फिर आप सब्जी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। उम्मीद करती हूँ कि आज की हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको हमारी इसी तरीके की और भी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.